आईए जानते हैं कि समराथ अक्बर को सबसे महान शाशक क्यों माना जाता था समराथ अक्बर एक मुश्रिम सासक थे परंतु फिर भी उन्होंने सभी राजपूतों और हिंदू का दिल जीता जिस समय पर अक्बर ने अपना राजपाट संभाला था वह केवल 13 साल के थे और इस 13 साल के बच्चे ने पूरे भारत पर राज किया और पूरे समराज्य को अपने राज्य में जोड़ा अनेक लोग जलालुदीन अक्बर को मुगल बादशाहों में सबसे महनतम मांते हैं अक्बर हिंदुकुष परवत तक अपने सामराज्य की सीमाओं को फैलाने में सफल रहा उसने इरान के सफावी राजाओं और तुरान के राजाओं को भी धूल चटाई अक्बर ने शुलह कुल जैसे नीती को अपनाया शुलह कुल में सभी धर्मों और सभी मतों को अपने अपने धर्म की इजद और अपने अपने धर्म को मानने की सुतंतरता थी इस तरीके से सुलह कुल का नियम अकबर ने बनाया जिसमे की सबी धर्मों को एक जैसा आदर और एक जैसा सम्मान मिलता था सुलह कुल का आदर्श राज्य की नीतियों द्वारा लागू होता था मुगलो के अधिन अभिजात वर्ग में इरानी तुरानी अफगानी राजबूत दक्कनी ये सबी लोग शामिल होते थे और इन सबी लोगों को अकबर ने कभी भी मुस्लिम धर्म मानने के लिए बाद्दे नहीं किया बलकि उनके धर्मों की इज़त की और उनके धर्मों को प्रोच साहित भी किया इस तरीके से सुलै कुल की नीति में अकबर ने सबी धर्मों को समान माना सबी धर्मों की इज़त की और सबी लोगों को अपने धर्म को मानने की इजाज़त दी तो सुलैक उलको अपनाकर भी अकबर एक महान समराठ बन सका अब मुगल राजाओं ने जो पहले कर लगा रखे थे जैसे कि तीर्थियातराकर और जजियाकर तीर्थियातराकर और जजियाकर दोनों ही धर्म से जुड़े हुए कर हैं इन दोनों ही करों को समराथ अकबर ने हटा दिया, तो इस तरीके से भी अकबर सभी लोगों का दिल जीत सका, अकबर ने 1563 में तीर्थ यातरा कर को हटाया और 1564 में जजिया कर को समाप्त कर दिया, ये दोनों ही कर धार्मिक पक्षपात पर आधारी थे, इस तरीके से इन करो को खतम करकर अकबर एक महान राजा बना अकबर हमेशा ही अपनी परजा का पूरा पूरा ख्याल रखता था अकबर का कहना था कि जंदा की सेवा करना ही राजा का धर्म था अकबर अपने परशाशन के सुधार और लोक कल्यान के लिए भी भारतिय इतिहास में बहुत ज़ादा परशिद है उसने किसानों के हित के लिए अनेक सुधार किये उसने किर्शी भुमे को नप्वाया और उसके कर निर्धारण में अनेक सुधार किये जिस طریقے की जमीन होती थी उस जमीन से उसी तरीके से कर लिया जाता था मानो जमीन अगर बंजर है तो उस जमीन से कर नहीं लिया जाता था तो इस तरीके से अकबर ने किसानों की जरूरतों को देखते हुए और किसानों की स्थिति को देखते हुए करों को निर्धारित किया जमीन की पैमाईश करवाई और जिस तरीके की जमीन थी उसी तरीके से लोगों से पैसा लिया उसने कभी भी लोगों को लूटने की बात नहीं सोची उसने हमेशा ही अपने फरजा की भलाई की बात सोची अकबर ने अनेख बार किसानों के लगान भी माफ किये जब भी बारिश या मानसून नहीं आता था तो अकबर स्वेम उनके करों को माफ कर देता था तो इस तरीके से भी अकबर किसानों का दिल जीतने में कामियाब रहा उसने अपने सबी अधिकारियों को आदेश दे रखे थे कि वे किसानों के साथ अन्याय ना करे और उनसे उतना ही लगाल वसूले जितना वास्तों में लगान बनता हो उसने अधिकारियों को कर वसूली के बार किसानों को रसीद देने को भी कहा अकबर ने अवशक्ता पढ़ने पर किसानों को बीज, ओजार, पश्वो आदी की खरीदारी के लिए रिन का भी परबंद किया इस तरीके से इन सभी नीतियों की वज़े से अकबर एक महान समराट कहा जाता है अकबर ने राजपूतों और हिंदू साशकों को भी अपने राजजय में शामिल किया सभी हिंदू और राजपूतों को अपने दरबार में ऊचे स्थान दिये गए उसके सबसे खास लोगों में राजा मान सिंग और अनेक राजपूत लोग हुआ करते थे उनकी पतनी भी जोदा थी जो की एक राजपूत राजकुमारी थी इस तरीके से अकबर ने जाती पाती और धर्म के सबी भेदों को भुला कर सबी लोगों के साथ अच्छे रिस्ते कायम किये और पूरे भारत पर अपना सामराज्य स्थापित किया तो इस तरीके से हमने देखा कि चाहे किसानों की बात हो, चाहे सैनिक छितर की बात हो, चाहे धरम की बात हो, चाहे जाती इत्यादी की बात हो, अकबर ने हमेशा ही सभी के साथ अच्छा वहवार किया, सभी को सम्मान दिया और पूरे सामराज्य पर अपना अधिकार स्थाप अगर इंगलिश आपकी सफलता की रुकावट and if you are not getting right position respect because of English so don't worry हमारे एक चैनल है Fluenta Institute नाम से जिसका लिंक हमने उपर i बटन में और नीचे description में दिया हुआ है ये फिर आप YouTube पर Fluenta Institute लिखकर भी सर्च कर सकते हो हमारे चैनल आपके सामने आ जाएगा इस चैनल पर हम आपको Spoken English, IELTS, PT, TOEFL, Personality Development, Life Skills और Motivation से Related Videos देते हैं और अगर आप हमारे courses join करना चाहते हो तो उपर दिये के number पे हमारे counselors को call करें और courses के बारे में अभी बता करें लेकिन ध्यान रखना जो उपर number दिये गए हैं ये सिर्फ spoken English department में ही मिलेंगे बाकि कैसे information के लिए या query के लिए आप इन number पे call बिल्कुल मत करना क्योंकि ये सिर्फ spoken English related जो हमारे department है वहीं पर आपकी बाते हो पाएंगी और अगर आप चाहते हो subjects की PDF और कोई और information तो आप हमें Instagram पे follow कर सकते हो जो की हमने नीचे description में दिया हुआ है या फिर आप search करके भी हमें Instagram पे follow कर सकते हो हम जितने भी बाकी social media platform से हम सभी पर available है आप उन पर भी हमें follow कर सकते हैं बाकि जो हमारे subjects हैं उनकी सभी की videos हमने playlist में बिल्कुल sequence में डाली हुई है आप जो भी subject पढ़ना चाहते हो उनकी जो videos है playlist में से sequence में ही देखें जहांपर आपको पूरा का पूरा syllabus sequence में मिल जाएगा जैसे कि political science है, history है, civics है, सभी subjects हमने अलग-अलग से दिये हुए हैं तो जो हमारे channel है Fluenta Institute वो है spoken English के लिए बाकि अगर आप सभी subjects की जो videos देखना चाहते हो वो आपको इसी channel पर मिलेंगी Fluenta family पर और जो हमारी जितने भी subjects हों की जो videos है वो सारी playlist में से sequence में ही देखें हमने सारी videos को arrange किया हुआ है properly playlist के अंदर जिनका link भी हमने नीचे description में दिया हुआ है Thank you